स्वागत नहीं करोगे हमारा। So welcome everyone, this is Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. तो सुनो ना, मैं क्या कह रहा हूं आपके लिए, एग्जाम नजदीक आ रही है, रिवीजन का समय आ चुका है सर। तो अब दिक्कत ये होती है कि FR को कितने समय में रिवाइज करें, कौन से टॉपिक को कितना टाइम दे, सीक्वेंस क्या होना चाहिए, है ना। तो ये सब प्लानिंग, चिंता क्यों करते हो, मैं तुमको करवा के दूंगा। हाँ, पढ़ाई तुमको करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आपके लिए इस वीडियो के अंदर मैं लाया हूं FR का शानदार प्लानर। और यहाँ टेंशन मत लो, जिसकी प्रिपरेशन थोड़ी सी वीक है उसके लिए मैं एक अलग प्लानर लाया हूँ, जिसकी प्रिपरेशन स्ट्रॉन्ग है, FR अच्छे से किया हुआ है, सेकंड रिवीजन में मूव हो रहे हैं, उसके लिए भी मैं अलग प्लानर लाया हूँ। तो दो प्लानर बताऊंगा, कौन से बच्चे को कौन सा प्लानर यूज करना है वो भी बताऊंगा। और ये प्लानर आपको नोट डाउन करने की जरूरत नहीं है, मैंने आपके लिए ऑलरेडी पीडीएफ रेडी रखा हुआ है, Telegram चैनल से आपको मिल जाएगा। तो ये वीडियो देखने के पहले सबसे पहले सब्सक्राइब के बिना देखा वीडियो ना मुन्ना ना पाप लग जाता है भाई साहब, ठीक है। तो सबसे पहले करना सब्सक्राइब, उसके अलावा वीडियो पसंद लाइक जरूर करना। और ये प्लानर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल का लिंक है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो दोनों के दोनों प्लानर, ठीक है। अब प्लीज वीडियो को लास्ट तक सुनना ताकि आपको समझ सके इसको यूज कैसे करना है और आपके लिए कौन सा प्लानर सूटेबल है। जानबूझ के दो प्लानर लेकर आया आपके लिए, ठीक है। सबसे पहले ये जो है ये है 8 डेज प्लानर, ठीक है। This is the 8 day planner, जिधर अपन FR को 8 दिन में रिवाइज करेंगे, ठीक है। अब ये किसके लिए सूटेबल है? अगर आपके शायद बोथ ग्रुप है, बहुत टाइम कंस्ट्रेंट है, प्लस आपने FR का ऑलरेडी फर्स्ट रिवीजन कर लिया है, मतलब आप अभी सेकंड रिवीजन में आए हो तो आठ डेज, एट डेज में हो जाएगा। उसके अलावा या फिर आपने अभी क्लासेस लेटेस्ट लेटेस्ट की है, लेटेस्ट में क्लासेस कंप्लीट किए, होता है ना कभी कभी आपने वो फास्ट ट्रैक बैच अभी रिसेंटली लिया था, अभी हुए एक महीने से कम हुआ है, तो अभी अगर आपका लेटेस्ट लेटेस्ट माइंड में सब कुछ फ्रेश है, ठीक है, तो आप इस कैटेगरी में आ सकते हो। टाइम का कंस्ट्रेंट वगैरह जो भी है, बेचारे बोथ ग्रुप के पास, बोथ ग्रुप वाले बच्चे के पास नहीं होगा 12 दिन देने के लिए भी FR को, तो ये प्लानर आप यूज कर सकते हो। But of course provided this is the scenario with you. Plus इस प्लान की खास बात क्या है, यहाँ आप दिन में एक नहीं दो सब्जेक्ट पढ़ोगे, 10 घंटा FR को देना, 3 घंटा बाकी सब्जेक्ट को देना, अदर सब्जेक्ट में आप ऑडिट पकड़ सकते हो। तो 8 दिन तक आपका FR तो हो जाएगा और ऑडिट का भी आपका एक अच्छा खासा पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, 3-3 घंटा। अब ये मत बोलना सर मैं 13 घंटा कैसे पढ़ूंगा, देखो एग्जाम नजदीक है तो यहाँ भी 6-7 घंटे की पढ़ाई से काम नहीं चलेगा, ठीक है। Everyone is working hard, if you want to come in that passing percentage you have to work hard, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट वो प्रिजम्पशन तो है ही मेरा कि आप मेहनत तो करोगे, ठीक है। अब इसमें मैंने डे वाइज क्या कर रखा है, मैंने डे वाइज बता रखा है कि आपको कौन से दिन पे कौन से कौन से टॉपिक करने हैं, ठीक है, और अदर सब्जेक्ट के 3 घंटे। तो मुझे लगता है ऑडिट करने वाला तो सब, सब, सबसे पहले सुबह उठते 3 घंटा ऑडिट कर लेने का, 2 या 3 घंटा जो भी है, और बाकी फिर आप बाकी चैप्टर्स को टाइम दे सकते हो। तो मैंने ऐसे टोटल, ये डे 5 का दिख क्यों नहीं रहा है, रुको दिखेगा, एक सेकंड देना मुझे। हाँ देखो मैजिक आ गया। हाँ तो डे 5 के बाद देखो मैंने ऐसे 8 डेज तक दे रखा है, ठीक है, और लास्ट 8 डे पे मैंने मॉक टेस्ट का भी समय दे रखा है, और मॉक टेस्ट देने के बाद आप खुद भी इवैल्यूएट कर सकते हो कि आपने कहाँ गलती करी। मॉक टेस्ट देना है तो आईसीआई का मॉक टेस्ट दे तो बेस्ट मॉक टेस्ट है मुझे लगता है, ठीक है। अभी तक मेरे ख्याल से मॉक टेस्ट पेपर रिलीज भी हो गया, आपका टाइम का एक मॉक टेस्ट दे तो खुद ही इवैल्यूएट करना, चेक करना कहाँ गलती कर रहे हो। अच्छा, अब इसमें भी ये भी पॉसिबल है कि कभी कभी ऐसा होता है यार, जैसे मैंने आपको इतना टॉपिक दे दिए, आपका कोई टॉपिक नहीं हो पाया फॉर एग्जांपल, कोई बात नहीं, मार्क करके रखो, उसको आप नाइन्थ डे पे कर लेना, one day you can keep as spare, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल इस दिन पे आपका ये टॉपिक नहीं हो पाया, कोई बात नहीं, स्पेयर में रखो, नाइन्थ डे पे कर लेना उसको, ठीक है। तो ऐसे करके, और मैंने बताया भी है, आप चाहो तो अच्छा FR को आपको 8 डेज नहीं देना, आप चाहो तो 7 डेज भी दे सकते हो, बट फिर अदर सब्जेक्ट निकाल देना, पूरा 13 घंटा FR करोगे तो 6 से 7 दिन में आपका FR भी हो जाएगा। उसके अलावा ये प्लानर उनके लिए ज़्यादा सूटेबल है, जैसे मैंने बताया, जो ऑलरेडी सेकंड रिवीजन करने वाले हैं या फिर क्लासेस अभी रिसेंटली की थी, ठीक है। अब जब आप FR को रिवाइज करोगे ना, एक मेरे तरफ से bonus tip, do writing practice of questions. मैं जानता हूँ आप सारे क्वेश्चन की लिख के प्रैक्टिस नहीं कर सकते, बट जो एटलीस्ट ढंग के क्वेश्चन है, बड़े क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, उसके तो कर सकते हो ना। There is no replacement of writing practice, please do it, ठीक है, ध्यान रखना। उसके अलावा 3 अटेम्प्ट की आरटीपी जरूर करके जाना, मतलब मुझे लगता है आप कितने भी क्वेश्चन बैंक कर लो, जो भी कर लो, 3 अटेम्प्ट की आरटीपी, जब भी आपका अटेम्प्ट है उसके पिछले 3 अटेम्प्ट की आरटीपी जरूर करनी है आपको, ठीक है, ध्यान रखना। ओके, तो ये आपका 8 डे प्लानर हो गया। अब उनके लिए जिनका एक ही ग्रुप है शायद, और जिनका एक ग्रुप में सारी क्लासेस वगैरह हो चुके हैं, अब आपके पास सफिशिएंट 40 डेज वगैरह अवेलेबल है, ठीक है। तो ये आपके लिए 12 डेज प्लानर है, ये मैंने पहले भी शेयर किया हुआ बाय द वे, ठीक है। तो ये किसके लिए सूटेबल है, जिसको क्लासेस किए हुए काफी समय हो गया है, है ना, क्लासेस डन, अ, मतलब टाइम हो गया क्लासेस किए हुए, या फिर अभी फर्स्ट रिवीजन करने वाला है, है ना, क्लासेस डन लॉन्ग बैक। तो अगर आपको मतलब एक और एक ग्रुप देने वाले हो, समय है और फर्स्ट रिवीजन में हो और क्लासेस भी बहुत पहले वगैरह की थी, याद नहीं है, तो आप ये प्लानर यूज कर सकते हो 12 दिन का। इसमें मैंने सिर्फ FR करना है आपको, और इसमें मैंने बेसिकली प्लानर देखो वही है, मतलब डे वाइज शेड्यूल वही है, बट मैंने टाइमिंग बढ़ा बढ़ा के दिया हुआ है आपको, ठीक है। कि जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया 16, वहां मैंने दिया हुआ है 3 घंटा, यहाँ मैंने दिया हुआ 4.5 आवर्स। सो ऑफकोर्स आपको एक रफ आइडिया मिल जाएगा ना। देखो मैं ये नहीं बोला एग्जैक्टली आपको मीट करना है, आप अपने सब शफल भी कर सकते हो इसको, ठीक है, but at least you have a idea कि हमको कहां तक पहुंचना है, कितने दिन में और कितना समय लगना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल 4.5 आवर्स दिया, 4.5 का 4 घंटा लग सकता है, 5 भी लग सकता है, 5.5 भी लग सकता है, लेकिन 4.5 आवर्स का 10 आवर्स नहीं लग सकता। तुम समझ रहे हो मेरी बात, ध्यान रखना। उसके अलावा एक और बात जो मैं बताना भूल गया, इस प्लानर के अंदर मैं हमेशा ट्रैकर भी देता हूँ कि सपोज मैंने डे 1 का टारगेट दिया, तो बताओ उसको आपने कंप्लीट किया कि नहीं किया और कितना समय लिया। सपोज मैंने 1.5 आवर्स दिया था, आपने कितना समय लिया। तो इससे आपको एक ट्रैक रहेगा कि एग्जाम के समय या जब आगे सब्सिक्वेंट रिवीजन करोगे तो कितना समय लगना चाहिए। ये बहुत हेल्पफुल होएगा आपके लिए, ठीक है। तो I hope this, uh, proves to be helpful for you. तो मैंने इसलिए आपको 2 प्लानर दे रखे। कन-, ये अभी इसमें मत कंफ्यूज होना कि सर मैं कौन सा यूज करूं। देखो मैंने आपको बताया ना, आप कभी-कभी ऐसा रहेगा कि क्लासेस बहुत पहले की, कुछ रिवाइज नहीं किया और टारगेट करो 8 डेज में कंप्लीट करने का, फिर आप अचीव नहीं करोगे, फिर डिमोटिवेशन आएगा, वो मत होने देना भाई। तुम समझ रहे हो, be smart enough, be wise enough to choose the correct planner for yourself. दो इसलिए नहीं देता कि कंफ्यूजन क्रिएट हो, दो प्लानर इसलिए देता ताकि आप वाइजली चूज कर सको और अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कर सको, ठीक है। चलो, तो I hope this was helpful. बहुत मेहनत से बना आपके लिए प्लानर, तो हेल्पफुल होगा तो जरूर मुझे बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। उसके अलावा लाइक करना, और अभी यहां तक देखने के बाद भी सब्सक्राइब के बिना देखा है ना मुन्ना ना, ठीक है। चलो, and of course you can download this planner from the Telegram channel. तो शुक्रिया एवरीवन, ऐसा आपके लिए बहुत सारी यूजफुल चीजें लाता रहूंगा इस चैनल के ऊपर। ओके, तो thank you so much, bye bye everyone, take care, see you all, bye.